अस्सलाम दोस्तों, चलिए आज हम बनाते हैं chamsur ka halwa. हमने chamsur ले लिया है पचास ग्राम, जो भिगा दिया था एक घंटे के लिए इस कप से। और इसी कप से हम दो कप आटा ले लेंगे। सौ ग्राम आटा है ये, दो बड़े चम्मच घी। ये हमने इलायची और लौंग ले ली है, पाँच छः इलायची, पाँच छः लौंग, haldi और कुछ pista. ये Gud है डेढ़ सौ ग्राम। ये chamsur ऐसा होता है, इसे कई जगह हलू भी कहा जाता है। ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। अब हम आटे को भून लेंगे अपने। इसका कलर चेंज होने तक हम इसे भूनेंगे। Chamsur ka halwa जोड़ों के दर्द के लिए, कमर दर्द के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है। अब थोड़ा इसको हम और भूनेंगे। अब ये हमारा आटा लगभग भुन चुका है। अब हम इसको पलट लेंगे। अब एक पैन में हम Gud को मेल्ट करेंगे। ये 200 ग्राम के कप से दो कप पानी डालेंगे और जो 150 ग्राम Gud है उसको हम इसमें बॉईल कर लेंगे, जिसमें ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। यह हमारा थोड़ा, ये देखिए पतला हो गया है, Gud इसमें घुल चुका है अच्छे से। थोड़ा सा इसको पकाएंगे भी हम। Gud मेल्ट होने के बाद थोड़ा पका लेंगे। अब हम ये कढ़ाई में ghee डालेंगे तीन बड़े चम्मच। कई लोग इसको सरसों के तेल में भी बनाते हैं, वो भी फ़ायदा करता है।
घी होने पर हम इसमें इलायची और लौंग डाल देंगे। ये हमारी इलायची और लौंग हो चुकी है। अब हम इसमें हल्दी डाल के थोड़ा सा भून लेंगे। चमसुर को हमने एक घंटे के लिए भिगाया था थोड़े से कुनकुने पानी में। ये देखिए, ये पूरा chamsur हम थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे और इसको हम थोड़ी देर पकाएंगे, चलाते रहेंगे हम इसको। Chamsur हमने आटे से कम इसलिए लिया था क्योंकि वो फूल कर डबल हो जाता है। और इसको अच्छे से थोड़ी देर हम पका लेंगे। फिर हम ये मेल्ट किया हुआ गुड़ इसमें डाल देंगे। और गुड़ डाल के भी हम पकाएंगे थोड़ी देर। आप chamsur को ड्राई रोस्ट करके और एक ग्लास गर्म दूध में half tea spoon डाल के पीजिए रात में, वो भी बहुत फ़ायदेमंद होता है किडनी के लिए, chamsur कमर दर्द के लिए। और ठंड में ये ख़ास तौर पे खाया जाता है नाश्ते के वक्त यह हलवा। अब ये देखिए हमारा chamsur अच्छे से बॉईल होने लगा है। अब हम इसमें अपना आटा डाल देंगे भुना हुआ, थोड़ा थोड़ा करके, और इसको चलाते रहेंगे जिसमें लम्स ना पड़े। चलाना रोकना नहीं है हमें, नहीं तो बहुत जल्दी गांठें पड़ जाती हैं। ये देखिए हम इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए हम इसमें लिड लगा देंगे। दो चार मिनट के लिए हम लिड लगाएंगे। अब हम इसको थोड़ी देर में खोल के चेक कर लेंगे और इसको अब हम पिस्ते से गार्निश कर देंगे। आप इसको बनाइए, खाइए और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए ये आपको कैसा लगा।